भैया जी मुझे एक किताब दीजिए ना। किसका? SSC MTS का। SSC MTS के एग्जामिनेशन हम फॉर्म भरे हैं और इसका हमको किताब खरीदनी है। ये लो किताब। इस प्रकार से दुकानदार, कहीं पर भी दुकानदार जाएंगे तो वहाँ पर इस प्रकार से बातें आपको बोलेंगे। तो जैसे ही आप किसी दुकानदार के पास जाते हैं वैसे ही वो वे सभी जो है अपने अपने किताब का प्रचार करना स्टार्ट कर लेते हैं। ऐसे किताबों का प्रचार करते हैं जैसे कि उनका राइटर वो खुद ही लिखे गए हैं। तो बहुत सारे बच्चे जो है हमसे कमेंट करके पूछ रहे थे कि हमारे लिए कौन सा बुक जो है अच्छे होंगे, कौन सा बुक हम पढ़ें जिससे के लिए फर्स्ट अटेम्प्ट में हमारा परीक्षा जो है एसएससी के mts निकाल निकल जाएंगे। क्योंकि आप सभी को पता है कि मार्केट में इतने सारे किताब आ चुके हैं, इतने सारे बुक आ चुके हैं कि एक एसएससी के कैंडिडेट को, एक स्टूडेंट को डिसीजन ले पाने में बहुत ज़्यादा मुश्किल है कि आखिर हम पढ़ें तो किस बुक को पढ़ें, किस किताब को पढ़ें। क्योंकि जब दुकानदार के पास हम लोग जाते हैं, उनको पूछते हैं कि कौन सा किताब अच्छे हैं, तो वे पता है क्या बोलते हैं, जिस किताब पर उनको जो है ज़्यादा मार्जिन होते हैं, जिस किताब में उनको ज़्यादा पैसे बचते हैं, उन्हीं किताब को वे सभी प्रिफेयर करते हैं कि यह किताब ले जाओ, यह किताब हंड्रेड परसेंट अच्छे, इसी से ही क्वेश्चन आएंगे। तो हम आपको बता दें, वे सारे वे दुकानदार जो इस बात को नहीं सोचते कि इस बुक जो है अच्छे है या नहीं, बस उन्हें अपने बेनिफिट के लिए चाहिए, अपने पैकेट भरने चाहिए, उनको ज़्यादा से ज़्यादा मार्जिन मिलने चाहिए, उनको ज़्यादा किताब में बेनिफिट होने चाहिए। स्टूडेंट का प्रॉफिट हो लॉस हो, वे सारे नहीं समझते और बेचारे स्टूडेंट भी है उसी तरह से जो दुकानदार बोलते हैं वही किताब मार्केट से खरीद के ले आते हैं, बेचारे पढ़ते हैं पढ़ते हैं पढ़ते हैं, अटेम्प्ट नहीं कर पाते, अच्छे क्वेश्चन नहीं ला पाते। तो आज के वीडियो इस विषय पर हम लोग चर्चा करने वाले हैं क्योंकि बहुत सारे लोग कमेंट करके पूछ रहे थे, बहुत सारे स्टूडेंट कमेंट करके पूछ रहे थे कि हमारे लिए कौन सा बुक अच्छे हैं जो कि फर्स्ट अटेम्प्ट पर ही हम लोग पढ़ें इसी किताब को और इसी किताब से सारे का सारे क्वेश्चन आ जाएंगे। तो यदि आपके भी मन में इस प्रकार से क्वेश्चन उठ रहे होंगे तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाले, क्योंकि हम यहाँ पर कुछ किताबों के बारे में यहाँ पर बताने वाले कि किस प्रकार से आप कौन सी किताब को बाय करिएगा, कौन सी किताब को आप खरीदिएगा ताकि फर्स्ट अटेम्प्ट में आपका सिलेक्शन हो जाए। तो यदि आप भी इस क्वेश्चन से जूझ रहे हैं कि एसएससी के mts के लिए कौन सा बुक अच्छा होंगे जिससे फर्स्ट अटेम्प्ट में ही सिलेक्शन हो जाए, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाले हैं। वीडियो अगर पसंद लगे तो लाइक जरूर करें, शेयर जरूर करें दोस्तों के साथ, चैनल को सब्सक्राइब करके रख ले ताकि जब भी हम कभी भी नए वीडियो अपलोड करें तो आपको प्राप्त हो जाए। जब भी हम कभी भी ऑनलाइन क्लासेस में आए तो आपको भी उसका नोटिफिकेशन प्राप्त हो जाए। इसके लिए बेल का भी आइकन को जरूर से जरूर दबा दे। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं और आज का टॉपिक्स के बारे में हम लोग आगे बढ़ाते हैं और आपको बताते हैं कि आज का जो खास टॉपिक से क्या है। लेकिन टॉपिक्स को आगे बढ़ने से पहले करेंगे रिक्वेस्ट कि आप सभी सच में एसएससी के mts का एग्जामिनेशन निकालना चाहते हैं तो कृपया करके इस क्वेश्चन के आंसर आप ज़रूर से ज़रूर हमें कमेंट बॉक्स पर ज़रूर लिखें।
लिखे गए हैं कि भारत के, यहाँ पर बहुत ही इजी क्वेश्चन है, भारत के किस समाचार पत्र को यूनेस्को किंग संयोज संजोग संजोग पुरस्कार 2009 मिला? खबर लहरिया को, दैनिक भास्कर, दैनिक हिंदुस्तान को, या अमर उजाला को, या आज को? जल्दी से नीचे कमेंट करके बताएं दोस्तों कि इसकी जो है आज का जो क्वेश्चन है इसकी सही जवाब क्या होने चाहिए। कमेंट बॉक्स पर जल्दी भर के बताएं, खास करके वही कैंडिडेट कमेंट करें जो फर्स्ट अटेम्प्ट पर एसएससी का mts निकालना चाहते हैं, क्योंकि यदि आप इसका आंसर दे देते हैं तो सोचे कि आप अपने आप को कि आपका तैयारी बहुत अच्छे है और आपका फर्स्ट स्टेट में फर्स्ट अटेम्प्ट में mts के एग्जामिनेशन ब्रेक हो जाएंगे। तो चलिए टॉपिक्स को आगे बढ़ाते हैं और समझते हैं। यह 10 मिनट से 20 मिनट का वीडियो आपको लाइफ को चेंज कर सकते हैं, इसीलिए इस 20 मिनट का वीडियो को आप ज़रूर से ज़रूर आप देखें। सिर्फ एक किताब पढ़ लो और एसएससी के mts एग्जामिनेशन पहली बार में सिलेक्शन हो जाएंगे। तो कौन सी किताब है, आइए इसी के बारे में हम लोग यहाँ पर चर्चा करने वाले हैं। सिर्फ और सिर्फ एक ही किताब हम आपको बताएं, बस उसी से पढ़े और 100% उसी का ही आपको क्वेश्चन सेम टू सेम आपको मिलने वाले। इसीलिए दिल थाम के बैठे रहे, आपको बहुत जल्दी हम इसका आंसर आप सभी के साथ शेयर करने वाले हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं टॉपिक्स और बता दें वो किताब कौन सी है। लेकिन इस किताब को पढ़ने से पहले आपको थोड़ी सी कुछ और प्रैक्टिस करने पड़ेंगे, तो उसके विषय में भी हम लोग पहले चर्चा कर लेंगे, फिर हम उस किताब के बारे में बताएंगे कि आखिर वो कौन सी किताब है जिसको पढ़ने के बाद फर्स्ट अटेम्प्ट पर ही आप एसएससी के mts एग्जामिनेशन निकाल पाएंगे। तो वीडियो के साथ जरूर बने रहें। Crack SSC MTS examination in first attempt, पहले अटेम्प्ट पर एसएससी का mts एग्जामिनेशन किस प्रकार से आप कर सकते हैं। तो चलिए देरी बिना देरी किए हुए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला जो है बात यहाँ पर रिवीजन करें, तो रिवीजन जो है रिवीजन करें तो कैसे रिवीजन करें इसके विषय में चर्चा। बहुत सारे बच्चे जो है कि चैप्टर को रिवीजन नहीं करते, तो हम जो बुक बताने वाले एक बुक का नाम वो तभी आपका काम आएंगे जब चैप्टर बाय चैप्टर आपका रिवीजन होंगे। जैसे कि रिवीजन जरूर करें। रिवीजन करने के लिए कहीं से भी आप नोट्स को व्यवस्था कर रहे हैं, बहुत में मार्केट में बहुत सारे अवेलेबल है, लेकिन उसी बुक को बाय करें जिसमें चैप्टर बाय चैप्टर दिए गए हैं। जैसे टाइम एंड डिस्टेंस का चैप्टर होगा सेपरेटली सेपरेटली, यानी अलग अलग चैप्टर होगा टाइम एंड डिस्टेंस का, मेंसुरेशन का, एच सी एफ एल सी एम का, सारा मैथमेटिक्स का अलग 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 चैप्टर बाय चैप्टर दिए होंगे। उसी बुक को आप पहले सबसे पहले उसको कंप्लीट कर लें। यदि आपका चैप्टर बाय चैप्टर क्लियर है तो ही आपको इस बुक को आपको खरीदना है, ठीक है। तो मैथमेटिक्स में मुश्किल से ज़्यादा से ज़्यादा जो है 1 से लेकर 32 से 35 चैप्टर आपको दिए गए हैं, सारे के सारे चैप्टर आप कंप्लीट कर ले जो कि आपको अटेंडेंट में काफ़ी काम आएंगे, फर्स्ट अटेम्प्ट में आपको काफ़ी काम आएंगे। तो उन्हीं लोगों के लिए यह बुक लाभदायक होंगे जो चैप्टर बाय चैप्टर पढ़े हुए। अगर आपके पास चैप्टर बाय चैप्टर नहीं पढ़े हुए तो आप किसी कहीं पर हमारे ऑनलाइन क्लासेस में होते हैं, या अगर आपके अपने नियरेस्ट में कहीं कोचिंग सेंटर है तो वहाँ पर ज्वाइन कर ले, चैप्टर बाय चैप्टर पढ़ें, या हमारे चैनल पर चैप्टर बाय चैप्टर भी दिए जाते हैं क्लासेस, ज़रूर आप क्लासेस अटेंड कर लें मैथमेटिक्स का, जिसमें से आप अपने आप को कंप्लीट रूप से तैयारी कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए कि मैथमेटिक्स का चैप्टर बाय चैप्टर आपको कंप्लीट करने। उसके बाद जैसे मैथमेटिक्स का चैप्टर बाय चैप्टर कंप्लीट हो जाते हैं, उसके बाद आपको क्या करने, रीजनिंग का सेम प्रोसेस रीजनिंग में भी आपको अपनाने। रीजनिंग में भी प्रत्येक चैप्टर को अपनाने। रीजनिंग में मुश्किल से एक से लेकर पच्चीस चैप्टर तक आपको दिए गए हैं, ठीक है। रीजनिंग में एक से लेकर पच्चीस चैप्टर तक दिए गए हैं, उस चैप्टर को पूरा कंप्लीट कर ले, उसको सारा कंप्लीट कर ले। इसमें वर्बल भी आ जाएंगे और नॉन वर्बल भी आपको आ जाएंगे, ठीक है। वर्बल भी रीजनिंग और नॉन वर्बल भी रीजनिंग, क्योंकि दोनों से यहाँ तो अटेम्प्ट जो आपको दोनों से करने पड़ेंगे। नॉन वर्बल का भी क्वेश्चन आपको पूछे जाएंगे और वर्बल से भी आपको क्वेश्चन रहेंगे। इसीलिए रीजनिंग का जो दो पार्ट है वो दोनों पार्ट चैप्टर बाय चैप्टर आपके पास क्लियर होने चाहिए, ठीक है। इस बात को ध्यान रखिए। अगर चैप्टर बाय चैप्टर क्लियर नहीं है तो हमारे चैनल पर already chapter by chapter video सारा अपलोडेड है, आप जाएं और हर एक चैप्टर बाय चैप्टर को ध्यान से स्टडी करें। अब आगे चलते हैं, अगला क्या है, अगर आपका जीके का या सीए का तैयारी कर रहे हैं, ठीक है, सीए मतलब होता है करंट अफेयर, जीके मतलब सारा आपका जनरल नॉलेज का क्वेश्चन, ठीक है। तो इसमें भी आपको तैयारी किस प्रकार से करने, जैसे कि करंट अफेयर का मंथली का करंट अफेयर आते हैं, कोई भी बुक आप बाय कर सकते हैं मार्केट से, या कोई न्यूज़पेपर है तो न्यूज़पेपर आप डेली डेली पढ़ सकते हैं। और जीके का क्वेश्चन ऑलरेडी हमारे पास जो है डेली डेली अपलोडेड होते हैं, वो देखें। और सीए का भी हमारे पास अपलोडेड होते हैं, मतलब जीके और सीए के लिए आपको कोई भी बुक बाय करने का जरूरत नहीं है, हमारे चैनल पर ऑलरेडी आते हैं क्लासेस, बस उसी क्लासेस को अटेंड करें। इसके लिए किसी भी प्रकार का कोई बुक आप ना बाय करें, ठीक है। कोई बुक इसके लिए कोई आप स्पेशलिस्ट बुक ना खरीदें। हमारे चैनल पर जो भी वीडियो अपलोडेड होते हैं आप उसी वीडियो को सिर्फ देखें, आपका देखेंगे आप फर्स्ट अटेम्प्ट पर ही एसएससी का MTS एग्जामिनेशन आपका निकल जाएंगे। तो जीके का सीए का भी तैयारी आपको कंप्लीट रूप से बता दिए कि कैसे आपको करने। इसके बाद जो है आते हैं इंग्लिश का क्लास है, जो कि बहुत सारे बच्चे जो है डरते हैं इंग्लिश से, ठीक है, इंग्लिश क्लासेस। तो, तो इंग्लिश का क्लासेस कैसे करें, तो इंग्लिश का क्लासेस को करने के लिए आपको टोटल जो है इंग्लिश क्लासेस को लेकर आपका ग्रामर से लेकर, ठीक है, ग्रामर से लेकर जो है ग्रामर से लेकर आपका नरेशन हुआ, पैराग्राफ हुआ, एडवर्ब हुआ, वर्ब, एडवर्ब, प्रोनाउंसिएशन, पंचुएशंस, जितने भी हैं सारे का सारे चैप्टर आपको चैप्टर बाय चैप्टर आपको एक बार पढ़ ले। अगर आप नहीं पढ़ेंगे तो कोई एक मार्केट में बहुत सारा बुक अवेलेबल है, वो कोई भी बुक आप बाय कर ले। बुक में आप उसी बुक को ही बाय करें जिसमें चैप्टर बाय चैप्टर, ठीक है, ध्यान से देखिए, चैप्टर बाय चैप्टर आपको दिए होंगे, उसी को ही आप बाय करें। अदरवाइज कहीं पर ऑफलाइन में क्लासेस आप ज्वाइन कर लें जहां पर इंग्लिश का क्लासेस होते हैं। और अगर ऑफलाइन भी अभी अगर क्लासेस नहीं करना चाहते तो हमारे चैनल पर chapter by chapter already uploaded है सारा वीडियो, आप चैप्टर बाय चैप्टर जाकर वहाँ से आप सारे का सारा वीडियो देख सकते हैं। इंग्लिश का तैयारी आपको हंड्रेड परसेंट परफेक्ट हो जाएंगे। जब इस प्रकार से सारे का सारे सब्जेक्ट आपका तैयार हो जाएंगे, यानी मैथ का तैयारी हो गया हो जाएंगे, रीजनिंग का भी तैयारी हो जाएंगे और जीके का भी तैयारी हो जाएंगे और इंग्लिश का भी, जब सारे का सारे चैप्टर तैयारी हो जाएंगे तो सिर्फ और सिर्फ अंतिम में सिर्फ और सिर्फ एक ही किताब आपको बाय करने। आइए अब वो किताब क्या है, तो वो किताब जो है क्वेश्चन बैंक। आपको सिर्फ और सिर्फ क्वेश्चन बैंक आप बाय करें। अब क्वेश्चन बैंक किसको कहते हैं, बहुत सारे लोगों को यह जो है नहीं मालूम होते। सिर्फ एक ही किताब आपका सक्सेस के लिए एक किताब काफ़ी है, एक बुक ही आपके लिए काफ़ी है, ठीक है। एक ही किताब आप बाय करें और बस इसी से आपका सिलेक्शन हो जाएंगे। तो कौन सा बुक है, वो है क्वेश्चन बैंक। अब क्वेश्चन बैंक किसको कहते हैं, प्रीवियस ईयर का जो क्वेश्चन होते हैं उसी को ही किताब को आप मार्केट से बाय करें। अगर आपको यहाँ पर हम आपको बताएंगे कि अगर आप क्वेश्चन पूछें कि कौन सा राइटर का बुक खरीदे, खरीदे, कौन सा प्रकाशन का बुक खरीदे, तो क्वेश्चन बैंक क्या होते हैं यह चीज़ आप सबसे पहले क्लियर हो जाए। क्वेश्चन बैंक होते हैं जैसे कि 2016 में जो एग्जामिनेशन हुए थे, 2012 में जो एग्जामिनेशन हुए थे, 2013 में जो एग्जामिनेशन हुए थे, मतलब पिछला जितने भी साल का क्वेश्चन क्वेश्चन हुए थे एग्जामिनेशन, उन सारे क्वेश्चनों को आप जो है पढ़ें, ठीक है। और कोशिश करें जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके बैक जाने का, जितना पुराना से पुराना हो सके बैक जाने का, उतना आपके लिए बेनिफिट होंगे, क्योंकि जितना बैक क्वेश्चन से आते हैं वही क्वेश्चन आपको यहाँ पर बेनिफिट होने वाले। अब सबसे बड़ा क्वेश्चन, हम लोग क्वेश्चन बैंक को ही क्यों खरीदें, हम लोग क्वेश्चन बैंक को ही क्यों पढ़ें, हम लोग के पास तो बहुत सारा अवेलेबल है, बहुत सारा मार्केट में अवेलेबल है, फिर हम क्वेश्चन बैंक को ही क्यों बाय करें। और क्यों आप इस बात को कैसे आप गारंटी दे सकते हैं कि क्वेश्चन बैंक से ही सारा क्वेश्चन रहेंगे? हम आपको बता देते हैं, ज़्यादा नहीं, 80 टू 90% क्वेश्चन बैंक से ही आपका क्वेश्चन पूछे जाते हैं। क्यों पूछे जाते हैं इसकी आंसर भी हम आपको अभी का भी तुरंत आपको दे देंगे। क्वेश्चन बैंक से क्यों पढ़ने चाहिए बच्चों को, जो कि बहुत सारा 95% बच्चों को नहीं मालूम होते हैं यह ट्रिक कि हमें क्वेश्चन बैंक कितना ज़्यादा बेनिफिट दे सकते हैं, कितना ज़्यादा प्रॉफिट हो सकते हैं। एक बात हम आपको बता दें, आप सभी को पता है, अक्सर सुने होंगे कि एसएससी ने एग्जामिनेशन लिए और बहुत सारा क्वेश्चन रॉन्ग हो चुके हैं, ठीक है, रॉन्ग हो चुके हैं, जिसके कारण बहुत सारे स्टूडेंट हंगामा करना स्टार्ट हो जाते हैं, ठीक है, गलत हो जाते हैं, ठीक है। तो गलत कौन से क्वेश्चन होते हैं वो एक पता है, वे सारे कौन से क्वेश्चन होते हैं, बिल्कुल भी न्यू क्वेश्चन होते हैं, वो कभी भी एग्जामिनेशन में नहीं आए हुए रहते, वही क्वेश्चन में मिस्टेक होते हैं, वही क्वेश्चन में गड़बड़ी होते हैं एसएससी के। और एसएससी उतना ज़्यादा झंझट लेना नहीं चाहता, इसीलिए क्या करते हैं, जो क्वेश्चन 2013 में आए थे, ठीक है, उस क्वेश्चन को उठाएँ और उसको 2019 के पेपर में डाल दिए, ठीक है। 2019 के 2011 में जो पेपर दिए गए थे, 2011 में जो पेपर लिए गए थे उसको उठाए क्वेश्चन और 2019 के पेपर में डाल दिए। अब यहाँ पर जो है 2019 के पेपर में क्यों डालेंगे, 2003 का 13 का क्वेश्चन, 2011 का क्वेश्चन को क्यों डालेंगे, क्योंकि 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 इसमें आपको बता दें इसमें मिस्टेक होने की बहुत ही माइनर संभावना होती है, क्योंकि वे भी जानते हैं यह क्वेश्चन हमारा ऑलरेडी चेक किया हुआ है, तो चेक किया हुआ है तो इसमें कोई दिक्कत नहीं होगी। लेकिन अगर नया क्वेश्चन अगर वो इंटर करते हैं तो उनको भी एसएससी को भी सॉल्व करना ज़रूरत पड़ते हैं, क्योंकि वो भी सॉल्व करके देखते हैं कि यह सही है कि गलत है। इसीलिए वे सारे जो है वे सारे क्या करते हैं, 80 क्वेश्चन कम से कम होते हैं, 70 से 80 क्वेश्चन बैक क्वेश्चन से डाल देते हैं। बाकी करंट अफेयर हुआ या नए नए क्वेश्चन हुआ वो सब डालते हैं, 20 क्वेश्चन 25 क्वेश्चन जो होते हैं वो न्यू न्यू क्वेश्चन होते हैं। मैक्सिमम जो है 50 से 70 क्वेश्चन आपका बैक क्वेश्चन से ही आ जाते हैं। आई होप आप सभी समझ चुके होंगे कि बैक क्वेश्चन आपके लिए कितना ज़्यादा मायने रखते हैं। तो आप अभी का भी तुरंत जाएँ और दुकानदार को बोलें कि हमें क्वेश्चन बैंक दें। क्वेश्चन बैंक वही क्वेश्चन बैंक लिखें जो ज़्यादा से ज़्यादा बैक क्वेश्चन आपको दिए जाएंगे, ठीक है। अब यहाँ पर मुद्दे बात क्या होती है कि किस प्रकाशन का खरीदें, किस राइटर का खरीदे, तो कोई भी राइटर मार्केट में बहुत सारा अवेलेबल है, बस आप यही चीज़ देखें जिसमें ज़्यादा से ज़्यादा बैक का क्वेश्चन दिया गया हो उसी राइटर को ही प्रेफरेंस करें, क्योंकि हम किसी राइटर का यहाँ या किसी पब्लिकेशन का नाम लेकर उनका हम प्रचार यहाँ पर नहीं करने वाले। इसीलिए आप सभी जो भी कैंडिडेट अपने दुकानदार नियरेस्ट पर चले जाएं, जो प्रकाशन सबसे ज़्यादा पीछे का क्वेश्चन देंगे उसी को ही बुक को आप बाय करें, उसी से है प्रैक्टिस करें, आपका 100% सिलेक्शन हो जाएंगे, वो भी फर्स्ट अटेम्प्ट में। अब यहाँ पर बहुत सारे बच्चों को तैयारी भी करने में दिक्कत होते हैं, यानी बुक तो बाय कर ली, क्वेश्चन बैंक तो ले आए, लेकिन क्वेश्चन बैंक को पढ़ेंगे कैसे। आइए पढ़ने का तरीका भी हम आप सभी को बता देते हैं। एक क्वेश्चन बैंक में मुश्किल से 1 से लेकर 26 चैप्टर दिया रहता है, ठीक है, यानी 26 तो बैक का क्वेश्चन आपको दिए रहेंगे। तो 26 अगर दिए रहेंगे तो इसको तैयारी कैसे करने, हर एक रोज पर डे, ठीक है, पर डे जो है डेली डेली जो हर दिन मतलब पहला दिन आपको कम से कम 2 सेट आपको क्लिक करने, 2 सेट, ठीक है, 2 सेट आपको किसी भी हालत में क्लिक करने हैं, क्योंकि प्रत्येक सेट में ध्यान से सुने प्यारे प्यारे बच्चों, प्रत्येक सेट में कम से कम 100 क्वेश्चन आपको दिए रहेंगे, ठीक है, 100 क्वेश्चन। और 100 क्वेश्चन के लिए एसएससी समय कितना देती है, 90 मिनट का टाइम देती है। कितने समय देती है, टोटल 90 मिनट का समय देती है, ठीक है। अब आपको भी उसी प्रकार से डेली डेली प्रत्येक सेट को 90 मिनट में ही आपको कंप्लीट करने हैं। तो हर एक दिन 2 सेट कंप्लीट करते हैं बच्चों, तो ज-, तो 26 सेट को करने के लिए कितने दिन का समय लगेंगे? टोटल तेरह दिन, यानी तेरह दिन में आपका कंप्लीट हो चुके हैं, ठीक है। तेरह दिन में आप जो है अपने किताब को कंप्लीट कर चुके हैं, ठीक है, तेरह दिन में कंप्लीट कर चुके हैं। अब दो सेट कैसे बनाएंगे? तो जैसे कि मान लेते हैं अगर आप सुबह में पढ़ने के लिए बैठते हैं, चाहे पाँच बजे बैठे, छः बजे बैठे, सात बजे, तो सबसे पहले मॉर्निंग में एक सेट आपको बनाएं, ठीक है, पहला सेट बनाएं। अब इसमें एक टाइमर लगा दें, मोबाइल आपके पास होते होंगे, उसमें टाइमर ऑन करें और टाइमर ऑन करें और 90 मिनट का टाइमर सेट कर दें, ठीक है, 90 मिनट का उसमें टाइमर लगा दें। 90 मिनट जैसे होंगे आपको चाहे पाँच क्वेश्चन बने, चाहे दस क्वेश्चन बने, चाहे बीस क्वेश्चन बने, चाहे एक सौ क्वेश्चन बने, चाहे अस्सी क्वेश्चन बने, जितने भी क्वेश्चन बनते हैं वो टाइम मैनेजमेंट जरूर आप सीखिएगा, ठीक है। इस प्रकार से जैसे 90 मिनट में हम लोग ख़त्म कर चुके तो पता चलेंगे कि इस बार मात्र और ओनली फॉर 50 क्वेश्चन ही बना पाए सही सही, ठीक है, कोई बात नहीं, 50 क्वेश्चन तो कम से कम बनाए। अब 50 क्वेश्चन नहीं जो बनाए और 50 क्वेश्चन नहीं बना, ये 50 क्वेश्चन क्या कीजिए दिन भर, जैसे ये सुबह सात बजे अगर मॉर्निंग में सात बजे या पहला सेट करते तो आपके पास और समय है अभी आपके पास लगभग कम से कम पाँच से छः घंटा, वो पाँच सौ पाँच से छः घंटा वो पचास क्वेश्चन क्यों नहीं बना, कहाँ दिक्कत हुआ, वो सारे का सारे क्वेश्चन को सॉल्व करें। अब हो जी हो गई शाम, अब शाम या रात में एक दूसरा सेट है, फिर से दूसरा सेट को क्लिक करें, ठीक है, फिर से दूसरा सेट को क्लिक करें शाम में या दोपहर में जब आपके पास समय मिलेंगे वो दूसरा सेट को क्लिक करें। इसमें भी नाइन्टी मिनट्स का ही समय ले, ठीक है, नाइन्टी मिनट्स का ही समय ले। तो इस बार पता चलेंगे कि सिक्सटी क्वेश्चन आपका बन गए सही सही। अब चालीस क्वेश्चन आपका रह गए, तो चालीस क्वेश्चन क्यों नहीं बने, क्या प्रॉब्लम थे, वो प्रॉब्लम को आप ढूंढें और उसको सॉर्ट आउट करें। अगर मान लेते हैं देख रहे हैं कि टाइम एंड डिस्टेंस का क्वेश्चन यहाँ पर जो है आपका यहाँ पर फंस गए, तो टाइम एंड डिस्टेंस का चैप्टर को यहाँ पर क्लियर करें। अब यहाँ पर उसके बाद हमें क्या करना है, आइए वीडियो के साथ पसंद लग रहे हैं तो वीडियो के साथ जरूर बने रहे, हम वन बाय वन करके पूरा चीज़ को समझा देंगे कि क्वेश्चन बैंक को पढ़ने का क्या तरीका होता है। लेकिन क्योंकि मार्केट में बुक तो बाय कर लेते हैं लेकिन उसको सही ढंग से सही तरीका से नहीं पढ़ते, जिसके कारण सिलेक्शन जो है नहीं हो पाते। जब इस प्रकार से पहला टेस्ट लिए, दूसरा टेस्ट लिए, इस प्रकार से जब तेरह दिन में, ठीक है, जब तेरह दिन में पूरा का पूरा जो छब्बीस सेट का छब्बीस सेट कंप्लीट कर लेंगे, टोटल 26 का सेट, तो एवरेज मार्किंग आप देखिए कि कितना से कितना बीच में गए, तो पता चल रहा है कि 50 से 60 के बीच में या 50 से 70 के बीच में आपका एवरेज मार्किंग रहा। एवरेज मार्किंग मतलब कभी 50 आते तो कभी 60 आते तो कभी 70 आते थे, इससे ज़्यादा बढ़िए नहीं रहे। अब वही सेट को क्या कीजिए चौदहवा दिन में, ठीक है, सिंपल सा फिर से स्टार्ट कर दीजिए।
ठीक है, फिर से स्टार्ट कर दीजिए उसी सेट को पढ़ना, ठीक है, उसी सेट को पढ़ना। तो फिर से तेरह दिन का और आपको समय लगेंगे इस 26 सेट को बनाने में। तो अब आप देखिए आपका आपका एवरेज जो है 60 से 80 के बीच में चले जाएंगे। सेम क्वेश्चन आपको बनाना है, 60 से 80 क्वेश्चन के बीच में चले जाएंगे। अब ये 60 से 80 क्योंकि जब तक 90 प्लस नहीं जाएंगे तब तक आपको छोड़ने नहीं। अब यहाँ पर 60 से लेकर 80 तक चले जाएंगे, अभी भी हमारे पास 20% नहीं आ पा रहे। अब इसको तैयारी कैसे करनी, अब आप देखें कि जो पूरा जो सेट आप बनाए उस सारे के सारे सेट में कौन सा चैप्टर में सबसे ज़्यादा दिक्कत हुआ। मान लेते हैं कि आपको दिक्कत हुआ परसेंटेज में, ठीक है, आपका सबसे ज़्यादा क्वेश्चन जाके फंस रहे किसमें बच्चों, परसेंटेज। तो सबसे पहले परसेंटेज का चैप्टर निकालिए। अब परसेंटेज का पूरा का पूरा चैप्टर बाय चैप्टर चैप्टर जितने भी सारे क्वेश्चन हैं सारे क्वेश्चन को आप पढ़ ले परसेंटेज चैप्टर का। उसके बाद किससे एलसीएफ में एससीएफ भी चैप्टर में आपका फंस रहे हैं, तो फिर से एससीएफ चैप्टर को पूरा का पूरा क्वेश्चन को सॉर्ट आउट करें। अब फिर से जब इसी सेट को जब बनाएंगे, जब इसी सेट को बनाएंगे तब देखिएगा कम से कम जो 85 टू 95% आपका आना स्टार्ट हो जाएंगे, 85 टू 90% स्टार्ट हो जाएंगे। जब एक बार जनरल से प्रोसेस कीजिए, फिर उसी चीज़ को ट्राई कीजिए, अब नहीं बन रहा है तो उसका चैप्टर को ढूंढिए कि किस चैप्टर में आपको ज़्यादा दिक्कत है। अगर इस प्रकार से तैयारी करते हैं और फिर जब आपका सेट को तैयारी करेंगे तो उस वक्त कैंडिडेट देखिएगा कि 85 टू 95% आपका अटेंड परसेंटेज इंटर होना स्टार्ट हो गए हैं। आप एक बार करके देखिए, ज़्यादा नहीं, वन मंथ ही आपका, अगर किसी कैंडिडेट के पास वन मंथ का भी टाइम है तो वे सारे भी अच्छे प्रदर्शन कर सकते हैं, अच्छे एग्जामिनेशन में निकाल सकते हैं। आप सभी को मालूम होंगे, आप सभी को पता होंगे कि जो बच्चे फर्स्ट अटेम्प्ट पर निकालते हैं वे सारे क्या काम करते हैं, क्या उनका किस्मत अच्छा रहते हैं, क्या वे सभी लक अच्छे रहते हैं? नहीं, ऐसा बात नहीं। वे सारे पढ़ने का सही तरीका जानते हैं, इसी प्रकार से वे सारे बच्चे पढ़ते हैं जो कि जिसे मालूम नहीं रहते वे दो साल से, चार साल से, पाँच साल से पढ़ रहे पढ़ रहे पढ़ रहे फिर भी नहीं निकल रहे, क्योंकि वो मेहनत तो कर रहे लेकिन वो सही तरीका से अटेम्प्ट नहीं कर पाते, सही तरीका से मेहनत नहीं करते, जिसके कारण उनका एग्जामिनेशन में जो है सिलेक्शन नहीं हो पाते हैं। तो आप सभी से रिक्वेस्ट करते हैं कि हमारा जो आइडिया आपको दिए वो आइडिया ज़रूर आप एक बार अपना के देखें। हंड्रेड परसेंट आपका अटेंडेंट, हंड्रेड परसेंट आपका फर्स्ट अटेम्प्ट पर सिलेक्शन होना निश्चित है, अगर हमारे रूल्स के अनुसार से चलते हैं तो।
अगर आपके पास और ज़्यादा से ज़्यादा समय है, ठीक है, और ज़्यादा से ज़्यादा अगर आपके पास समय है तो फिर क्या करें, दूसरा फिर प्रकाशन का कोई और एक बुक बाय कर ले, ठीक है, और एक बुक बाय कर ले, दूसरी कोई बुक बाय कर ले, या कोई अगर आपके पास दोस्त है तो उनको बोले कि आप दूसरा प्रकाशन का खरीदे और दूसरा दोस्त को बोले आप दूसरा प्रकाशन का खरीदे। इस प्रकार से जब बुक का प्रैक्टिस हो जाए तो आपस में इंटरचेंज भी कर ले बुक को कि आप इस प्रकाशन का आप प्रैक्टिस करें, अब आप इस प्रकाशन का प्रैक्टिस करें। इससे क्या होंगे, ज़्यादा पैसे भी आपको बुक में खर्च करने का जरूरत नहीं और दोनों का दोनों कैंडिडेट बुक में इंटरचेंज भी चेंज कर ली। तीन दोस्त है तो और अच्छे हैं, तीन दोस्त आपस में फिर से बुक का इंटरचेंज कर ले, अलग-अलग प्रकाशन अलग-अलग राइटर का बाय करके। तो आई होप आप सभी समझ चुके हैं, सिर्फ और सिर्फ आपकी लाइफ में आपको जॉब दिलाएंगे तो सिर्फ एक ही किताब आपको दिला सकते, सिर्फ एक किताब पढ़े आपका एसएससी के mts 100% आपको निकल जाएंगे। वो कौन सा बुक है, क्वेश्चन बैंक है। आप क्वेश्चन बैंक जरूर आप मार्केट से अभी का अभी तुरंत जाएं और ख़रीद ले, और ख़रीदने के बाद नीचे कमेंट बॉक्स पर ज़रूर बताएं कि आपने कौन सा बुक बाय किए, आपने कौन से प्रकाशन का बुक बाय किए, यह नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा ताकि लोग जान पाए कि आखिर किस प्रकाशन का सबसे ज़्यादा बुक बाय कर रहे हैं। इसलिए नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो अगर पसंद लगे दोस्तों तो एक बार लाइक ज़रूर करें, शेयर कर दें दोस्तों के साथ, कमेंट करना ना भूलें आपको यह वीडियो कैसे लगे। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके जुड़ जाए और एसएससी से जुड़े पल पल खबर को जानकारी के लिए हमारे चैनल को अब भी कभी तुरंत सब्सक्राइब करके रख ले। तो फिर मिलते हैं कोई एक नई वीडियो के साथ, कोई एक नई जानकारी के साथ। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching.